हेलो बच्चों, welcome to Dr Shalu Classes, myself Dr Shalu Vashisht. बेटा आज मैं आप लोगों से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। आपका NEET का एग्जाम सेवन्थ मई को फिक्स्ड हो गया है और NEET का एग्जाम आने वाला है और आप सभी को पता है कि Biology हाईएस्ट स्कोरर है। तो अगर आपको NEET क्रैक करना है या किसी भी अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है तो Biology में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाने आपको ज़रूरी हैं, क्योंकि जनरली बच्चों का फिजिक्स में कम स्कोर आते हैं तो उसको कंपनसेट करने के लिए अपने को Biology में अच्छे मार्क्स लाने हैं। तो मैं आज सिर्फ एक सेगमेंट से बात नहीं कर रही हूँ, सारे बच्चों से बात कर रही हूँ जिनके मार्क्स 300 आ रहे हैं, 200 आ रहे हैं, 400 आ रहे हैं, तो किस तरीके से अपने मार्क्स को इंक्रीज करा जा सकता है। तो बेटा मैं आज आपके लिए 2008 से लेकर 2022 तक जितने भी एग्जाम हुए हैं NEET के, NEET बाद में चालू हुआ है, उससे पहले AIPMT होता था, तो जितने भी Biology के पेपर हुए हैं तो उनका कंप्लीट एनालिसिस करके तो आ, आपको टॉपिक वाइज, यस बच्चों टॉपिक वाइज ज़्यादातर जो टीचर्स होते हैं वो आपको बता रहे हैं कौन सा चैप्टर हाईएस्ट weightage का है। आज मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा चैप्टर में से किस टॉपिक में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं, ताकि आप लोग स्मार्ट स्टडी कर सके और सिर्फ उन्हीं टॉपिक्स पर ज़्यादा ध्यान, पढ़ने आपको सारे टॉपिक हैं, लेकिन क्या होता है बच्चों अब टाइम बचा है कम, ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि जिन बच्चों के मार्क्स स्कोर कम कर रहे हैं तो वो क्या करते हैं बेटा, आलतू फालतू टॉपिक्स पे ज़्यादा ध्यान देते हैं और जो ज़्यादा स्कोरर टॉपिक है उस पर कम ध्यान देते हैं, तो जिसकी वजह से वो Biology में कहीं ना कहीं चूक जाते हैं। तो आज मैं उन टॉपिक्स के बारे में बात करूंगी। आज मेरे इस वीडियो में मैं पूरी Botany कवर करूंगी, प्लस वन और प्लस टू की, कि Botany के अंदर किस किस टॉपिक में से कितने आएंगे, और मेरे नेक्स्ट वीडियो में मैं Zoology कवर करूंगी। और ये पूरी की पूरी आपको जो फाइल है वो एज ए पीडीएफ मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो कीप कनेक्टेड विद मी, इस वीडियो को लास्ट तक देखना, ये वीडियो आपकी तैयारी करने के नजरिए को बदल सकता है और आपके बहुत ही थ्री 360 marks पहुंचने के आपके जो अचीवमेंट है उसको अचीव, अचीव करने में आपकी हेल्प कर सकता है। तो सबसे पहले बेटा मैं प्लस वन की Botany से शुरू करती हूँ। उसके अंदर जो फर्स्ट चैप्टर है द लिविंग वर्ल्ड, तो आप फर्स्ट चैप्टर के अंदर बेटा देखो जो टेक्सोनॉमी टॉपिक है, टेक्सोनॉमी टॉपिक उसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आए हैं, 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं टेक्सोनॉमी टॉपिक में से। और ऐसे ही अगर हम reproduction as criteria for being living, एक नंबर का क्वेश्चन आया है। तो आपको इस चैप्टर में से जो सबसे ज्यादा ध्यान देना है वो ध्यान देना है टेक्सोनॉमी टॉपिक पर। सेकंड जो हमारा चैप्टर आता है बेटा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किंगडम मोनेरा और वायरस, यहाँ से 15 और 14 क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो फंगाई, मोनेरा, किंगडम मोनेरा का सरफेस अपेंडेजेस, इस यहां से आए हैं क्वेश्चंस, ठीक है। किंगडम मोनेरा में भी पूरा आपको बैक्टीरियल क्लासिफिकेशन वाला जो चैप्टर है उसमें से 15 क्वेश्चन, वायरस, वायरॉइड्स, प्रियॉन्स में से 14 क्वेश्चन, किंगडम फंजाई में से 7 क्वेश्चन, मोनेरा में से 6 क्वेश्चन और किंगडम मोनेरा सरफेस अपेंडेजेस वहां से 5 क्वेश्चन आए हैं। तो ये पूरी की पूरी टेबल बेटा आप देख सकते हो कि कौन से टॉपिक में से क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं। बेटा अगर अब मैं बात करूं आपके प्लांट किंगडम की। प्लांट किंगडम में से जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं बेटा वो एल्गी में से पूछे गए हैं, 12 क्वेश्चन पूछे गए हैं एल्गी में से। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो ब्रायोफाइट्स में से 8, जिम्नोस्पर्म्स में से 5, pteridophyte, heterospory, examples of gymnosperms, ये याद रखो बच्चा, 5 जो क्वेश्चंस पूछे गए आपको सबसे ज्यादा याद करने हैं examples of gymnosperm, pteridophytes, heterospory, इसमें से क्वेश्चंस आए हैं आपके। नेक्स्ट अगर मैं मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट की अगर बच्चों बात करती हूँ, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट की, तो इसके अंदर बेटा जो flowers and parts of flowers, बेटा आप लोगों को बहुत इजी लगता है ये टॉपिक और आप क्या करते हो इस टॉपिक को इग्नोर कर देते हो, और लेकिन इस टॉपिक में से 32 क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस टॉपिक को अच्छे से करो। फ्रूट्स एंड इट्स टाइप्स में से 18 क्वेश्चन, मॉर्फोलॉजी ऑफ स्टेम में से 10 क्वेश्चन, सीड में से 10 क्वेश्चंस और फैमिलीज ऑफ फ्लावरिंग प्लांट में से 8 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जो modification of roots, morphology of roots, इनमें से तीन तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इनमें आप बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हो एनाटमी वाले पार्ट पर, मॉडिफिकेशन वाले पार्ट पर, लेकिन आपको जो ऊपर वाले टॉपिक से इन पर ज़्यादा ध्यान देना है। अगर अब मैं एनाटमी की बात करती हूँ तो एनाटमी ऑफ रूट में से 9 questions, activity of cork cambium में से 7 क्वेश्चंस, ये सबसे ज्यादा पूछे गए। उसके बाद epidermal tissue system, activity of vascular cambium, complex tissue system, यहाँ से 4-4 इस तरह से पूछे गए हैं। और सबसे कम क्वेश्चन पूछे गए हैं सेकेंडरी ग्रोथ इन रूट। तो जिस तरीके से मैं आपको टॉपिक वाइज बता रही हूँ तो उसी तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है। Cell the unit of life, अब इसमें से जो सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं बेटा राइबोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया। राइबोसोम्स और माइटोकॉन्ड्रिया आपको बहुत अच्छे तरीके से करना है, सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन है वो इसी से पूछे जाते हैं। देन माइटोकॉन्ड्रिया, उसके बाद आपका न्यूक्लियस, क्रोमोसोम्स, सेल मेम्ब्रेन ये आता है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा आपको एम्फेसिस देना है राइबोसोम्स और माइटोकॉन्ड्रिया पर। अब हम बात करते हैं बेटा सेल साइकिल और सेल डिवीजन की। सेल साइकिल में मियोसिस आपको बहुत अच्छे तरीके से करना है और intro to cell cycle and interphase, क्योंकि मियोसिस में से 17 question, intro to cell cycle and interphase में से 14 क्वेश्चन और सेल डिवीजन में से 8 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगर अब हम बात करें ट्रांसपोर्ट इन प्लांट की, तो स्टोमेटा आपको बहुत अच्छे से करना है बेटा। स्टोमेटा में से 7 क्वेश्चन, ट्रांसपिरेशन एंड गटेशन में से 4 क्वेश्चंस और नेक्स्ट जो पार्ट है 1 1 1 क्वेश्चंस, प्लाज्मोलिसिस 1 मार्क्स का क्वेश्चंस। अगर हम बात करते हैं बेटा मिनरल न्यूट्रिशन की, तो आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन और मिनरल के फंक्शंस बहुत अच्छे से करने हैं बेटा, क्योंकि वहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं फोटोसिंथेसिस की, फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट, तो आपको जो सी सर्फ फोर साइकिल है, हैच एंड स्लैक पाथवे, उसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। और उसके बाद लाइट रिएक्शन यानी फोटोफॉस्फोराइलेशन में से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगर अब हम बात करते हैं बेटा रेस्पिरेशन इन प्लांट्स की, तो एरोबिक रेस्पिरेशन और क्रेब्स साइकिल ने बाजी मारी है बेटा। एरोबिक रेस्पिरेशन और क्रेब्स साइकिल में से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर अब हम बात करते हैं प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, तो प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के अंदर जो ग्रोथ हार्मोन्स एंड ऑक्सिन्स है, ऑक्सिन, उसमें से 12 क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ऑक्सिन आपको अच्छे से करना है। उसके बाद हमें जिब्रेलिन एंड फोटोपीरियोडिज्म पे और अच्छे से अपनी तैयारी करनी है। अब हम बात करते हैं बेटा Botany क्लास प्लस, प्लस टू की। तो उसके अंदर रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म जो चैप्टर है उसमें एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको अच्छे से कीनली करना है। उससे से छः छः क्वेश्चंस पूछे गए हैं बेटा। अगर हम सेकंड टॉपिक की बात करें sexual reproduction in flowering plant, तो sexual reproduction in flowering plant में पॉलिनेशन एंड आउटब्रीडिंग डिवाइसेस में से 22 क्वेश्चन पूछे गए हैं बच्चों। तो यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा अच्छे से तैयारी करनी है। पिस्टिल अगर हम फीमेल गैमेटोफाइट की बात करें तो 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं। सीड की अगर हम बात करें तो 8 और स्टेमन यानी मेल गैमेटोफाइट की 6। तो बेटा आपको फीमेल गैमेटोफाइट बहुत ही अच्छे तरीके से करना है as compare to male gametophyte. अगर अब हम आ जाते हैं हमारे जेनेटिक्स पर, principle of inheritance and variation, इसके अंदर डोमिनेंस डेरिवेशन फ्रॉम मेंडल, ये वाला जो पार्ट है इसमें से 14 क्वेश्चन पूछे गए हैं बच्चों। मोनोहाइब्रिड क्रॉस के ऊपर से 8 क्वेश्चन, इंट्रोडक्शन टू, uh, जेनेटिक्स में से 7, then aneuploidy 6, sex linked inheritance 6, linkage 5। Accordingly आपको अपनी तैयारी करनी है। अगर अब हम बात करते हैं मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस की, तो इसमें से ट्रांसक्रिप्शन बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 22 क्वेश्चन ट्रांसक्रिप्शन से पूछे गए हैं। ट्रांसलेशन में से 11 क्वेश्चन और डीएनए मॉडल डबल हेलिक्स पे से 10 क्वेश्चन और genetic code and DNA replication पे से 9 और 8 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब हम बात करते हैं माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, इसके अंदर बेटा आपको chemicals, enzymes and other bioactive molecules में से 14 क्वेश्चन पूछे गए हैं। माइक्रोब्स इन सीवेज ट्रीटमेंट में से 12 और माइक्रोब्स इन बायोकंट्रोल एजेंट से 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपको अकॉर्डिंगली अपनी तैयारी करनी है। अगर अब मैं बात करती हूँ strategies for enhancement in food production, तो इसमें आपको प्लांट टिश्यू कल्चर और animal husbandry and breeding for disease resistance पे ज्यादा ध्यान देना है, क्योंकि अकेले प्लांट टिश्यू कल्चर में से 11, एनिमल हस्बेंड्री से 9 और ब्रीडिंग फॉर डिजीज रेजिस्टेंस से 8 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब हम आ जाते हैं अपनी इकोलॉजी पे बच्चों, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, ये वाला चैप्टर इकोलॉजी में इंपॉर्टेंस बहुत रखता है। इसमें भी एक टॉपिक जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो है पॉपुलेशन इंटरेक्शन यानी कंपटीशन। तो इस वाले टॉपिक में से 10 क्वेश्चन, बाकी में से 5, 4, 4, 3, 2, 1 आप देख सकते हो बेटा टॉपिक वाइज। अब हम इकोसिस्टम की अगर हम बात करें तो इकोलॉजिकल पिरामिड्स में से 9, mineral cycling and ecosystem services से 8, डीकम्पोजिशन से 6, इकोसिस्टम प्रोडक्टिविटी से 6, इस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। एनर्जी फ्लो में से भी 6, तो आपको अकॉर्डिंगली इस तरीके से अपनी तैयारी करनी है। अब हम बात करते हैं बेटा बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन, तो इसके अंदर in situ conservation of biodiversity, biodiversity से 13 and ex situ conservation of biodiversity से 9 क्वेश्चन पूछे गए हैं। लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी 9, मैग्नीट्यूड से 9, बायोडाइवर्सिटी पैटर्न से 5। तो इसी तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है, ठीक है बेटा। तो बायोडाइवर्स, तो इसी के साथ बेटा ये वाला जो मेरा वीडियो है खत्म होता है। अगर आपको अच्छा लगा और आप, आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड्स भी इस चीज़ से बेनिफिट होए तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि अब मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में ज़ूलॉजी के टॉपिक लाने वाली हूँ कि कौन कौन से टॉपिक प्लस वन और प्लस टू की ज़ूलॉजी में से जिसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। ऐसा आपको आज तक किसी ने नहीं बताया है, सब high weightage low weightage chapter आपको बता देते हैं जो कि नेट में हर जगह अवेलेबल है। तो ये हमने analytics, machine learning, AI tool का यूज करते हुए आपके लिए लिस्ट तैयार करी है जो आपके, अ, जो प्रिपरेशन में उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना बेटा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care and best wishes for your preparation.